हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से जीके फॉर कंपटीशन में। तो आज हम टॉपिक लेके आए हैं, वो होने वाला है साइंस का टॉपिक। अब साइंस के जितने भी सिस्टम हमारे, सारे सिस्टम हम नंबर वाइज कवर करेंगे। आज हम पार्ट वन लेके आए हैं। पार्ट वन में हम कवर करेंगे हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, जैसे कि आप फोटो से देख के समझ ही गए होंगे, फोटो को देख के कि कौन सा सिस्टम है। ये है हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो पार्ट वन से स्टार्ट करेंगे। ये जो वीडियो है वो एक्सरे टेक्नीशियन के लिए, पैरामेडिकल स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें और शेयर भी करते हैं साथ के साथ। इसमें हम जो कुछ डिसऑर्डर भी होते हैं, जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम या किसी भी सिस्टम से रिलेटेड जो हम कर रहे होंगे, उसके जो एक्सरेज होते हैं वो एक्सरे में कैसा दिखता है, वो चीज़ भी हम इसमें कवर करेंगे। ठीक है, तो हम ज़्यादा टाइम न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट थिंग, जो सबसे पहले हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें जो एक्सरे में जो डिसऑर्डर होते हैं वो एक्सरे में कैसे दिखते हैं, तो उनको हम देख लेते हैं एक बार। ठीक है, तो सबसे पहले जो डिसऑर्डर है वो आपको दिख रहा होगा, ये है निमोनिया। जो सबसे पहले डिसऑर्डर है ये आपको दिख रहा होगा निमोनिया। इसमें क्या होता है कि इसमें जो है एक्सरे के अंदर, अगर मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊं तो ये जो वाइट स्पॉट है, यहाँ पे आप एक्सरे देख रहे हो, ये जो लंग्स देख रहे हो ये बिल्कुल क्लियर है। ये जो वाइट स्पॉट है ये हार्ट का है आपका। इसमें जो ये जो बीच में वाइट स्पॉट है ये होता नहीं है जनरली। ये अगर आप ये देखोगे, ये वाला लंग्स देखोगे तो पूरा क्लीन लंग्स है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे कोई भी स्पॉट नहीं है यहीं पे। तो इसमें ये क्या है, ये वाइट स्पॉट है, तो ये क्या है, निमोनिया है। इसमें क्या हो जाता है, इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में इन्फेक्शन हो जाता है। जो एयर सैक्स होते हैं हमारे, एल्वियोलाई जो होते हैं, जो, जो एल्वियोलाई होते हैं हमारे, वो क्या होते हैं कि फ्लूइड से फिल हो जाते हैं। जो एयर सैक्स होते हैं हमारे वो फ्लूइड से फिल हो जाते हैं, उनमें एयर सैक्स में फ्लूइड भर जाता है, जिसकी वजह से वाइट दिखना स्टार्ट होता है एक्सरे में। ठीक है, तो वो फ्लूइड भी हो सकता है, वो आपका पस भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि इन्फेक्शन किस प्रकार का है। तो अगर निमोनिया होगा तो वो एक्सरे में कुछ इस प्रकार का दिखेगा, आपको स्पॉट दिखेंगे, छोटे-छोटे स्पॉट्स दिखेंगे आपको हर जगह पे। ठीक है, दूसरा जो हम देखते हैं वो एक देखते हैं हम न्यूमोथोरेक्स। न्यूमोथोरेक्स में क्या होता है कि abnormal collection of air in pleural space. जो प्लूरल, अगर आपने नाम सुना होगा तो प्लूरल एक लेयर होती है, एक जैसे कि अगर ब्रे नी में जैसे मेनिस्कस होती है या फिर जैसे ब्रेन में मेनिनजाइटिस होती है, ठीक है, ऐसे ही जो लंग्स में होती है वो प्लूरल एक मेम्ब्रेन होती है। उसमें क्या होता है कि एयर स्पेस का फिल हो जाना, एयर स्पेस इकट्ठी हो जाती है, जिसकी वजह से एक शैडो आती है इसमें लंग्स एक्सरे में। ये देखो पूरा ऐसे लंबा लेंथ में आती है हमेशा, ऐसे लेंथ में साथ साथ में। ये इसे क्या कहते हैं? न्यूमोथोरेक्स। इसे क्या कहते हैं? न्यूमोथोरेक्स। जैसे कि न्यूमोनिया में क्या हुआ कि स्पॉट बना हल्का हल्का, हर जगह पे स्पॉट बन जाएगा। और ये जो न्यूमोनिया मोस्टली होता है ये तो या तो बच्चों में होता है under ten year age, under ten year, या फिर फोर्टी फाइव से फोर्टी फाइव से बाद में ही ज़्यादा चांसेस होते हैं होने के, फोर्टी फाइव ईयर के बाद में, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा न्यूमोथोरेक्स आपने देख लिया कि ऐसे स्पॉट बन जाता है ये लंबा। इसमें क्या होता है कि एयर कलेक्ट हो जाती है जो हमारा प्लूरल स्पेस, प्लूरल जो लेयर होती है उसके आसपास, ठीक है। Next video, next sorry next जो हमारी इमेज आ रही है वो कितने एक्सरे टेक्नीशियन को पता है? आप कमेंट करके बताओ कि ये किस चीज़ का है, ऐसा किस चीज़ में दिखाई देता है, जल्दी से कमेंट करके बताइए, ठीक है। जिसको पता था वो वेरी गुड, जो जिसको पता था वो कमेंट कर दीजिए, जिसने जिसको लगता है कि मैंने हाँ मुझे पता था तो वो आप कमेंट करके बता दीजिए, जिसको नहीं पता था वो हम बता देते हैं। ये है हमारा प्लूरल इफ्यूजन, प्लूरल इफ्यूजन ये देख रहे हैं आप, ये वाला इधर पूरा कंप्लीट लंग्स है, इधर भी ऐसे ही पूरा ही कंप्लीट लंग्स होता है। तो ये दोनों तरफ सीपी एंगल होते हैं हमारे, दो सीपी, ठीक है, दोनों तरफ सीपी एंगल होते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सीपी एंगल है वो दिखाई नहीं दे रहा ये वाला एरिया पे। यहाँ पे तो आपका मान लो कि हार्ट हो गया इतना, लेकिन रेस्ट जो लंग्स है वो तो कम से कम विजुअलाइज होना चाहिए। तो अगर हम देखें तो अगर मान लो अगर हम इतना भी अगर मान लो कि हार्ट है तो ये वाला जो रेस्ट एरिया है ये तो पूरा विजुअलाइज होना चाहिए। ये सीपी एंगल ऐसे यहाँ पे जैसे कि अगर इस एक्सरे में देखेंगे तो पूरा सीपी एंगल दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे नहीं दिख रहा। तो ये क्या है, ये इसे कहते हैं हम pleural effusion, pleural effusion, pleural effusion, ठीक है, प्लूरल इफ्यूजन। तो इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में हो जाता है कि जो लंग्स होते हैं उसमें अंदर पानी यानी वाटर भर जाता है, ठीक है, पानी वाटर का भर जाना प्लूरल इफ्यूजन कहलाता है। ये ज़रूरी नहीं है कि केवल इसी लंग्स में, कभी-कभी और ये दोनों तरफ भी आ जाता है, दोनों तरफ भी एक साथ दिखाई दे जाता है। कभी एक ही लंग्स में दिखाई देता है, कभी आप ये नहीं कि एक ही लंग्स में ऐसे ऊपर तक दिखाई देगा, कभी आपको ये मोस्टली है ना यहाँ सीपी एंगल से स्टार्ट, यहाँ से ये ऐसे स्टार्ट होता है।
कभी थोड़ा सा भी दिखाई दे जाएगा आपको हल्का सा, कभी आपको पूरा, जैसे कि इसमें ये बहुत ज़्यादा है, कभी इतना भी दिखाई देगा आपको। तो ये सीपी एंगल जब सीपी एंगल नहीं दिखेंगे आपको, या फिर ऐसे सीपी एंगल से ऊपर की तरफ जाता हुआ कुछ ऐसा पूरे लंग्स को कवर करता है, तो ये क्या है, प्लूरल इफ्यूजन है हमारा, ठीक है। तो ये मेजर तीन कंडीशन होती है जो मोस्टली एक्सरे में जनरल टेक्नीशियन को दिख दिखती हैं और मतलब टेक्नीशियन को पहचानना भी आना चाहिए, ठीक है। ये बेसिक से तीन चीज़ें हैं, बाकी तो रेडियोलॉजिस्ट हैं ही हमारे साथ में। बाकी जो माइनर जो बेसिक तीन चीज़ें, ये हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए कि ये ऐसा स्पॉट आता है तो क्या निमोनिया का कंडीशन होता है, या फिर ऐसा कंडीशन आता है तो न्यूमोथोरेक्स का चांसेस रहते हैं, या फिर ऐसी कंडीशन आती है कि न्यूमोथोरेक्स के चांसेस होते हैं। बाकी जो एग्जैक्ट रिपोर्ट है वो रेडियोलॉजिस्ट ही करता है, ठीक है। तो अब हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के कुछ बेसिक्स फंडामेंटल समझ लेते हैं कि क्या रेस्पिरेटरी का क्या है। तो सबसे पहले हम रेस्पिरेटरी सिस्टम देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। तो respiratory system is a network of organ and tissue that helps your breathe. The system helps your body absorb oxygen from air so your organ can work it. You can it also clean waste gases such as carbon dioxide from your blood. अभी तक हम रेस्पिरेटरी सिस्टम को यही जान रहे थे कि रेस्पिरेटरी सिस्टम हमें क्या करता है, हम सांस लेते हैं और रेस्पिरेटरी सिस्टम के थ्रू लेते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या हेल्प करता है, सांस लेने में हेल्प करता है। नहीं, सांस लेने में हेल्प करता ही करता है, इसके साथ में बहुत सारे इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है रेस्पिरेटरी सिस्टम। पूरा अगर बेसिक देखी जाए तो रेस्पिरेटरी सिस्टम ही एक मेन पार्ट है हमारी बॉडी का। तो ये क्या करता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या करता है कि ब्रीद इन और ब्रीद इन आउट के साथ में हमें वो तो करता ही है, ये फंक्शन तो परफॉर्म करता ही है। उसके साथ साथ में क्या करता है कि ये ऑक्सीजन को अब्जॉर्ब करता है, ऑक्सीजन को बाहर से लेके आता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर लेके जाता है, ऑक्सीजन को हमारे टिश्यू ब्लड तक पहुंचाता है। ब्लड से हमारा जो ऑक्सीजन जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसे जो वेस्ट जो भी होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो गैसियस के रूप में उसको बाहर बॉडी से बाहर भी लेके आता है। तो ब्रीद इन ब्रीद आउट का तो इनहेल एक्सहेलेशन तो है ही हमारा, उसके साथ साथ में जो ऑक्सीजन है उसको ब्लड टिश्यू तक पहुंचाता है और ब्लड टिश्यू से जो कार्बन डाइऑक्साइड यानी जितना वेस्ट वेस्ट जो गैसियस रूप में जो बाहर आता है उसको बाहर लेके आने का भी काम रेस्पिरेटरी सिस्टम ही करता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि what does the respiratory system do, इसका काम क्या है रेस्पिरेटरी सिस्टम का।
फर्स्ट जो है हमारा respiratory system has many function beside helping us inhale है, ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया कि respiratory system in breathe in breathe out का काम करता है। Deliver oxygen to the cells in your body, जो आपके सेल्स होते हैं, ब्लड टिश्यूज, ब्लड सेल्स जो होते हैं, उनको ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने का काम करता है। Remove waste gaseous including carbon dioxide from your body when you exhale. जब आप सांस को बाहर छोड़ते हो तो आपकी बॉडी में वेस्ट गैसियस या वेस्ट कुछ भी जो गैसियस के रूप में जो बॉडी से बाहर आ सकता है उसको बाहर लाने का काम करता है, ठीक है। कोई डाउट? ठीक है। Next, protect your airway from harmful substance and irritants. क्या करता है? तो आपके एयरवे को प्रोटेक्ट करता है, कोई हार्मफुल चीज़ या फिर कुछ भी बाहर से अंदर ना जाए, ठीक है। नेक्स्ट, ये आपके एयरवे के थ्रू अंदर ना जाए, ये नहीं कि मुंह के थ्रू, मुंह के थ्रू तो आप कुछ भी खा सकते हो, कुछ भी अंदर जा सकते हैं, लेकिन एयरवे के थ्रू रेस्पिरेटरी सिस्टम में, ठीक है। Next, organ of the respiratory system. कौन कौन से ऑर्गन हैं जो रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए इम्पोर्टेंट हैं, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम को एक कंप्लीट फंक्शनिंग करने के लिए हेल्प करते हैं। तो वो जो सिस्टम है उसमें सबसे पहले माउथ आता है, माउथ एंड नोज आता है। Opening that pull air from outside your body into your respiratory system. जो सबसे पहला जो फंक्शन करते हैं, जो सबसे पहले जो सराउंडिंग आपके इन्वायरमेंट से जो एयर को आ, अंदर लेने का काम करते हैं, वो सबसे पहला कौन सा है? माउथ या नोज। जो सबसे एक्सटर्नल ऑर्गन हमारे माउथ और नोज, ठीक है, इनके थ्रू हम रेस्पिरेटरी स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा फेरेनेक्स यानी throat. Tube that deliver air from your mouth and nose to the trachea wind pipe. जो हमारा विंड पाइप होता है, जो सांस लेने की नली होती है, उस तक माउथ से, यानी ये आपकी नोज हो गई, ठीक है, और ये आपका विंड पाइप हो गया, ये आपका विंड पाइप हो गया। तो नोज से आपका जो आपने सांस लिया उसको और विंड पाइप तक पहुंचाने का काम कौन करता है, उसके लिए करता है ये फेरेनेक्स होता है बीच में, ये ये इसको ऐसे, ये इस एयर को जो आपका आई इस एयर को विंड पाइप तक पहुंचाने का काम करता है, विंड पाइप तक, ठीक है। अगर हम इसको देखें तो जैसे कि आपका ये आपकी नाक हो गई, आपने यहाँ से सांस को है, ये आपका विंड पाइप, पूरा एक विंड पाइप है, ठीक है, जो सांस को आप जो अंदर लंग्स में लेके जाएगा।
ये आपके लंग्स हो गए, ठीक है। ये आप सांस अंदर आ रहा है, ठीक है, ऐसे आएगा। अब यहाँ से तो कनेक्शन टूट जाएगा, तो यहाँ से तो फिर कहीं जा, कहाँ जाएगा। फिर यहाँ पे क्या होता है, एक ऑर्गन प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं फेरेनेक्स। यहाँ पे फेरेनेक्स होता है जो इसको कनेक्ट करके आपकी एयर को ट्रैकिया में इंटर करता है, ट्रैकिया में, ठीक है। आगे देखते हैं हम, ट्रैकिया कंप्लीट, फेरेनेक्स कंप्लीट हो गया। उसके बाद trachea passage connecting your throat and lungs. जैसे हमने अभी उसमें देखा था, ये आपका थ्रोट हो गया, ठीक है, ये आपका ट्रैकिया हो गया और ये आपके लंग्स हो गए, ठीक है। ट्रैकिया क्या करता है, passage connecting your throat and lungs. Trachea एक बीच का पार्ट होता है जो आपके थ्रोट यानी फेरेनेक्स को और लंग्स को दोनों को जोड़ता है, एक इंटरमीडिएट का काम करता है दोनों के बीच में, ठीक है। तो trachea passage connecting your throat and lungs, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं ब्रोंकाइल ट्यूब्स। ब्रोंकाइल ट्यूब्स ये बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं जो हम, हमें पता होना चाहिए। होने को इन सब में बहुत सारी चीज़ें हैं। ट्रैकिया के ऊपर आप दस पेज ले, दस पेज पढ़ सकते हैं ट्रैकिया के ऊपर, लेकिन एक बेसिक सी चीज़ जो हमें पता होनी चाहिए। इतना हम कोई नीट या उसकी तैयारी एम बी बी एस की वो नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी हमें जो एक, अ, बेसिक लेवल पे जो हमें चीज़ें पता होनी चाहिए वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। ब्रोंकियल ट्यूब, जो ट्रैकिया आता है हमारा, ये जो ट्रैकिया आता है, फिर ये क्या करता है लंग्स में, ठीक है। तो ट्रैकिया वो ये है तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ से सीधी एयर आके ऐसे वो अपने आप चली जाएगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें यहाँ पे ब्रोंकिया, ब्रोंकिया होता है, ये क्या करता है, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, ठीक है। दो पार्ट्स में, एक राइट लंग में आ जाता है, एक आपका लेफ्ट लंग में आ जाता है, ठीक है। अगर आप सीटी में देखेंगे तो सीटी में कुछ आपको बहुत अच्छे से एक ऐसा स्ट्रक्चर नज़र आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार का एक, अ, सिस्टम होता है। ये आपका ट्रैकिया हो गया, ऐसे एयर आई, ऐसे आई, ये इधर चली गई, ये इधर चली गई। इसने आपको राइट में और लेफ्ट लंग में एयर को डिवाइड कर दिया है, जो ब्रोंकियल। इसके बाद में जो आपका ब्रोंकियल है, ब्रोंकाई है, उसके बाद में ये जो ब्रोंकाई है वो छोटे-छोटे पार्ट्स में, इसके बाद ये इधर आ गया, मैं इसको छोटा कर लेता हूँ पहले, ये आपके मान लो कि विंड पाइप से ये ब्रोंकाई आ गई इधर, ठीक है। उसके बाद ये ब्रोंकाई क्या करते हैं, छोटे छोटे ब्रोंक्यूल्स में वो हो जाते हैं, ठीक है, ब्रोंक्यूल्स में डिवाइड हो जाते हैं। उसके बाद में जो ब्रोंक्यूल्स आपके छोटे छोटे एयर सैक में, एयर सैक में डिवाइडेड हो जाते हैं। ये हम राइट लंग की बात कर रहे हैं, छोटे छोटे ब्रोंक्यूल्स में डिवाइड हो जाते हैं, जिसे हम बोलते हैं एयर सैक, जिसे हम क्या बोलते हैं, air sac. Prince air sac क्या है, क्या नाम है, principal organ of respiratory system है, ठीक है। इसलिए इसको प्रिंसिपल इसलिए बोला गया है क्योंकि exchange of gases take place at the air sac, ठीक है। एल्वियोलाई भी बोलते हैं इसको, एयर सैक को एल्वियोलाई भी बोलते हैं। क्या करता है कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस जो होती है, गैस जो एक्सचेंज होती है ना, वो इसी पॉइंट पे आके होती है, एयर सैक के पॉइंट पे, ठीक है। I think आपको समझ में आया होगा ये चीज़ें, ठीक है। तो स्ट्रक्चर के थ्रू आपको अच्छे से समझ में आएगा, स्ट्रक्चर आप ज़रूर, स्ट्रक्चर के थ्रू आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। स्ट्रक्चर अगर आपने देख लिया एक बार तो आप फिर भूलोगे नहीं, आपको वो माइंड में आपके वो पिक्चर सी बनी रहेगी कि कहाँ पे क्या है, कहाँ पे क्या है, कहाँ पे क्या होता है, ठीक है। ये आपको सीटी भी, सीटी के नोट में भी पढ़ने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट आपका जो ब्रोंकियल शेप के बाद आता है वो आता है आपका two organs that remove oxygen from the air and pass it into your blood. जो फिर मेन जो आता है आपका वो आता है लंग्स, वो आता है लंग्स आपका, ठीक है। थ्री लोब होते हैं आपके, इधर टू लोब होते हैं, ठीक है। टोटल इसमें फाइव लोब्स होते हैं लंग्स में। एल्वियोलाई जो हम पढ़ चुके हैं, tiny air sacs in the lungs where the exchange of oxygen and carbon dioxide take place, जो हमने डिस्कस किया था कि जो एल्वियोलाई जो एयर सैक जो हमारा पॉइंट है वो ही एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे exchange of gases take place, exchange होता है गैसेस का, ठीक है। एल्वियोलाई को हमें इसलिए याद रखना है कि यहाँ पे एक्सचेंज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ा जाता है और सॉरी ऑक्सीजन को छोड़ा जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लिया जाता है। Bronchioles small branches of bronchial tubes that leads to the alveoli, तो वो भी आपको मैंने समझा दिया है, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ अगर वो है तो। जैसे कि अगर हम ये आपका आया ट्रैकिया, ठीक है, ट्रैकिया से आपका जो ये जो इधर डिवाइड हुआ ये आपका हुआ ब्रोंकाइल, ठीक, ब्रोंकाई। ब्रोंकाई के बाद में इन ब्रोंकाई से जो छोटे छोटे जो ट्यूब्स निकली वो वो होते हैं ब्रोंक्यूल्स, ठीक है। और इन ब्रोंक्यूल्स के बाद में जो आपका होता है एयर सैक, इन ब्रोंक्यूल से निकलते हैं एयर सैक। तो ये क्या कहता है, small branches of bronchial tube that leads to sorry that leads to alveoli, ठीक है। तो ब्रोंक्यूल से लेके ये ब्रोंक्यूल से लेके जो एयर सैक्स दोनों को जोड़ने का काम करती है बीच में, ये कौन से होते हैं, ब्रोंकाइल्स ट्यूब होती है, ये वाली जो ट्यूब। अगर मैं सिंगल आपको सिंगल वो दूँ, अगर इसमें कंफ्यूजन है तो अगर एक लाइन के थ्रू बताएँ तो ये आपका ट्रैकिया है, ट्रैकिया से आपके एल्वियोल वो आए, ब्रोंकाई आए, ब्रोंकिया से एक लाइन गई, उस लाइन से फिर हमें निकला एल्वियोलाई एयर सैक। तो इसको और इस पॉइंट को दोनों को जोड़ने का काम किसने किया, ब्रोंकाई ने, ठीक है। तो ये इसका स्ट्रक्चर था। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कैपिलरीज। कैपिलरीज क्या होते हैं, blood vessels in the alveoli walls that move oxygen and carbon dioxide. Blood vessels होती हैं लंग्स के अंदर जो आपके ऑक्सीजन को और कार्बन डाइऑक्साइड को लाने ले जाने का काम करती हैं। लंग्स लोब आ गया, नेक्स्ट आपके आपके लंग्स लोब, नेक्स्ट आपका आ गया lungs lobe, section of the lungs, three lobes in the right lungs and two lobes in the left lung, जो बताया था मैंने आपको। एक थ्री लोब्स होते हैं राइट साइड में, वन टू थ्री, और टू लोब्स होते हैं लेफ्ट साइड में, ठीक है। Pleura, the sac that surround each lungs lobes and separate your lungs from the chest wall. जो ये एक मेम्ब्रेन टाइप की होती है जो प्लूरा होती है आपकी, लंग्स को प्रोटेक्ट भी करती है, आप ये प्रोटेक्शन का भी काम करती है और चेस्ट वॉल से लंग्स को अलग भी करती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, ये बहुत बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं ये। Next, some of the other component of your respiratory system includes cilia, epiglottis और लैरिंग्स। सीलिया जो tiny hair that move in a wave like motion to filter dust and other irritant of your airways. हमने जो फंक्शन पढ़े हैं, जैसे कि हमने नोज पढ़ा है, हमने ट्रैकिया पढ़ा है और लंग्स हैं, इसमें हम ये तो एक ऑर्गन्स हैं, इसके अंदर भी बहुत सारे छोटे-छोटे पार्ट होते हैं जो एक कॉम्बिनेशन को, एक पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को एक फंक्शनिंग करने के लिए हेल्प कर हेल्प करते हैं। तो जैसे ऐसे ही एक नोज में सीलिया टाइप का होता है, जो जो हमारे नाक में जो बाल होते हैं उनको सीलिया बोलते हैं।
वो क्या काम करता है कि कुछ भी जो बाहर से डस्ट पार्टिकल जो आता है, कुछ भी डस्ट पार्टिकल आ गया है, कुछ भी मान लो को कोई छोटा मोटा मॉस्किटो आ गया, कुछ भी आ गया, वो नाक हमारे एयरवे के अंदर ना जा पाए, इसलिए एक फ़िल्टर का काम करते हैं वो, ठीक है, जो कि कहाँ लगा होता है, कहाँ होते हैं, नोज में होते हैं, फिल्ट्रेशन का काम करते हैं, जिसको बोलते हैं हम सीलिया। जो नाक में जो हेयर होते हैं उनको सीलिया बोलते हैं, वो क्या काम करते हैं, फिल्टर का काम करते हैं। नेक्स्ट हो गया epiglottis. Tissue flap at the entrance of the trachea that close when you swallow to keep food and liquid out of your airway. Epiglottis जो होता है, एपिग्लोटिस जो होता है वो क्या होता है कि यहाँ पे फेरेनेक्स आते हैं, यहाँ पे होता है फेरेनेक्स। तो अपना जो डाइजेस्टिव सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम है दोनों का कॉमन पार्ट है ये, ठीक है। कैसे कॉमन पार्ट है, ये हो गया भैया आपका नोज और ये हो गया भैया आपका माउथ। नोज भी आके फेरेनेक्स में ही वो होती है और माउथ से भी जो खाना आता है वो फेरेनेक्स में ही आता है। माउथ से कुछ भी लिक्विड लेते हैं आप या फिर कुछ भी आ, सांस लेते हैं, कुछ भी लेते हैं, तो हमने पढ़ा था ना कि नोज कहाँ पे आई, ट्रैकिया में। माउथ भी कहाँ पे आ रहा है, ट्रैकिया में। जो फेरेनेक्स है वो दोनों का कॉमन पार्ट है। आपके नाक से सांस लिया हुआ भी ट्रैकिया उसमें आ रहा है, फेरेनेक्स में आ रहा है। ये जो आपका पार्ट, ये जो आपका पार्ट है, ये वाला पार्ट फेरेनेक्स है। इसको मैं थोड़ा सा ट्रैकिया को अलग कर देता हूँ। ये इसके बाद ट्रैकिया शुरू होता है, ठीक है, और इधर मान लो कि डाइजेस्टिव सिस्टम कैनाल, ठीक है। तो ये ट्रैकिया हो गया, ठीक है। तो जो एपिग्लोटिस होती है ना, वो यहाँ पे, अब थ्री डी में हम बता सकते हैं, यहाँ पे इतना वो नहीं बता पाएंगे, लेकिन फिर भी आपको बता देंगे। इसमें क्या होता है, एपिग्लोटिस का क्या काम होता है, जब या तो लिक्विड आता है या कुछ भी फूड आता है, तो क्या करता है कि वो इस चीज़, ये जो आपका ट्रैकिया है, इस चीज़ को यहाँ से बंद कर देता है, इसके ऊपर आ जाता है और जो लिक्विड और फ्लूइड है वो यहाँ चला जाता है। लिक्विड है या फिर खाना है वो यहाँ चला जाता है। अगर सांस आता है कुछ भी, अगर जैसे कि नर्व से हमने सांस लिया, कुछ भी लिया, तो वो क्या आता था, इस तरफ हो जाता है और ये इसमें आ जाता है। तो ये एक वॉल की तरह काम करता है। जब फूड आ जाता है तो जो ट्रैकिया के अंदर फूड ना चला जाए, लिक्विड ना चला जाए, उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए एपिग्लोटिस वहाँ पे होता है। तो जो दोनों का जो डाइजेस्टिव और रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो कॉमन फंक्शन है वो क्या है, फेरेनेक्स है। और जो आपका एपिग्लोटिस है वो ये प्रोटेक्शन का काम करता है कि वो जो फूड है वो उसमें ट्रैकिया में ना चला जाए, फूड और लिक्विड। ठीक है, समझ में आया? अगर कोई डाउट आप कमेंट में लिख दीजिएगा। अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है कि नहीं कुछ और तरीके से कुछ होना था तो आप वो भी कमेंट में लिख सकते हैं, ताकि हम उसको नेक्स्ट वीडियो में, अ, एक्सप्लेन करके बताएंगे। ठीक है दोस्तों, चैनल को शेयर लाइक ज़रूर कर दीजिए। नेक्स्ट जो हम देखते हैं हमारा आता है लैरिंक्स बॉक्स, जिसे हम वॉइस बॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। Hollow organ that allow you to talk and make sound when air moves in and out. ये क्या करता है, लैरिंक्स क्या करता है कि एक वॉइस बॉक्स है, इसे वॉइस बॉक्स के वॉइस बॉक्स पता ही है जो हम बोलने का काम जिससे करते हैं। ये क्या करता है, हमें बोलने के लिए अलाउ करता है साउंड्स जब एयर आओ, जब हम सांस लेते हैं अंदर बाहर, उस टाइम पे हमें बोलने के लिए अलाउ करवाता है, जो होता है वो लैरिंक्स वॉइस बॉक्स। ये भी एक हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम का ही पार्ट है। नेक्स्ट जो हम ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, अ, अस्थमा एक क्रॉनिक लंग डिसऑर्डर है जो inflammation in the airways that can make breathing difficult. अगर, अगर हम ये एक एयरवे देखें तो इसके अंदर अगर इन्फ्लामेशन हो जाएगी तो एक अगर आपको ये एयर आ रही है, एयर अगर ये आ रही है तो पहले तो उसके लिए इतना रास्ता था, अब ये रास्ता इसने ब्लॉक कर दिया यहाँ पे, तो केवल थोड़ा सा स्पेस बचा है सांस लेने के लिए, तो ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी होती है उस कंडीशन में, उस कंडीशन को हम अस्थमा कहते हैं। ठीक है, a chronic long term disorder asthma cause inflammation in the airway, airway के अंदर इन्फ्लामेशन क्रिएट कर देता है जिसकी वजह से ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी होती है, उसे हम कहते हैं अस्थमा। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है इन, अ, हमारा pneumonia. Infection can lead to pneumonia, inflammation of the lungs. Pneumonia में हमने बता चुका हूँ मैं ऑलरेडी कि क्या इसमें फ्लूइड जो भर जाता है। ठीक है, और इसमें bronchitis, inflammation of the bronchial tubes, common respiratory infection include the influenza, flu, influenza और कोल्ड। कोल्ड जो है ये कॉमन कोल्ड, ये तो इन्फेक्शन है ही। ज़्यादातर लंग्स में क्या होता है, इन्फेक्शन ही होते हैं, ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन हो गया। ठीक है, वो मैंने आपको एक्सरे में बता दिया था, ये क्या नाम है निमोनिया और अस-, क्या नाम है जो मेजर जो वहाँ पे उसमें पता चल जाता है एक्सरे में। बाकी जो कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा, ये जो इन्फेक्शंस होते हैं वो technician को नहीं पता चल पाते हैं, वो रेडियोलॉजिस्ट ही बता पाते हैं। बाकी फिर भी पता होना चाहिए कि हमें क्या होता है। ठीक है, ब्रोंकाइटिस में inflammation of the bronchial tube की इन्फ्लामेशन हो जाती है। नेक्स्ट जो डिसऑर्डर है वो लंग्स कैंसर है। ठीक है, लंग्स को बिल्कुल खा जाता है। कैंसर को आपको पता भी है किस किसी भी पार्ट में हो जाए तो वो पार्ट बिल्कुल डिजनरेट करना स्टार्ट कर देता है। It's very difficult to recover from that. Next जो हमारा है chronic obstructive pulmonary disease, C O P D.
सीओपीडी इसका हमें पता होना चाहिए सीओपीडी का। बहुत बार पेशेंट के हिस्ट्री में लिखा होता है सीओपीडी। सीओपीडी ये क्या होता है? Chronic obstructive pulmonary disease. These illness can be harm the respiratory system ability to deliver oxygen throughout the body and filter out waste. इस कंडीशन में क्या होता है? Chronic obstructive pulmonary disease. Obstructive का मतलब कहीं पर भी अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाए, जैसे कि हम बात करें, अगर अगर मान लो ये हमारा एक कोई भी सिस्टम है, ये हमारा एक ऐसा सिस्टम है, ठीक है, तो हम यहाँ से जैसे खाना खा रहे हैं, यहाँ से खाना अंदर आया, अगर मान लो कि यहाँ पे हमें कुछ भी ऑब्स्ट्रक्शन है या फिर कुछ भी ऐसा, ठीक है, तो अब क्या होता है कि यहाँ से खाना आना है हमारा, अब यहाँ से खाना निकल ही नहीं पाएगा तो वो आगे जाके सिस्टम में कैसे पहुँचेगा, सिस्टम के अंदर कैसे वो उससे एनर्जी मिलेगी, कैसे ग्लूकोज मिलेगा, कैसे जो बाकी मिनरल्स हो, जो भी एनर्जी लेवल मिलेगा वो बॉडी को मिलेगा ही नहीं। तो ऐसी इसी केस में क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ में क्या होता है, जो पल्मोनरी जो हमारी आर्टरीज होती है उनमें क्या होता है, ब्लॉकेज टाइप का हो जाता है, जिसकी वजह से जो एयर जो हमारी इन एंड आउट होनी है वो क्लियरली अच्छे से हो नहीं पाती है। उसकी वजह से क्या होता है कि हम प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्रॉपरली बाहर नहीं जा पाती है, जिसकी वजह से हम एक बहुत बड़ी समस्या में फंस जाते हैं। इसीलिए इसको बोला गया क्रॉनिक। क्रॉनिक का मतलब severe, chronic obstructive pulmonary disease, ठीक है, इसलिए इसको क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। तो ओके दोस्तों, ये था हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जितना भी जो बेसिक कंटेंट था, हमने कोशिश किया ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की। और ऐसे ही ज़्यादा वीडियो देखने के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Okay, thank you.